एक लड़की ने टीवी सीरियल कबूल है देखकर अपने प्रेमी के साथ मिलकर अपनी ही मौत की झूठी कहानी गढ़ी। कहानी सच साबित हो सके इसलिए उसने अपने जैसी कद काठी वाली लड़की को ढूंढा और फिर उसकी हत्या भी कर दी। और इतना ही नहीं, हत्या के बाद उस लड़की के चेहरे को भी तेजाब से जला दिया ताकि उसकी पहचान ना हो सके। आरोपी लड़की ने अपने हत्या की पुष्टि के लिए एक सुसाइड नोट भी छोड़ा, जिसके बाद लड़की के भाई ने अपनी बहन को मरा हुआ समझकर उसका अंतिम संस्कार भी कर दिया। लेकिन ये शव उसका नहीं बल्कि दूसरी लड़की का था। दरअसल ये मामला है उत्तर प्रदेश के नोएडा के बिसरख का। मामला 12 नवंबर से शुरू होता है। दादरी पुलिस को 12 नवंबर को सूचना मिलती है कि एक लड़की ने आत्महत्या कर ली है। लड़की की उम्र 21 साल थी। लड़की का चेहरा बुरी तरह से जला हुआ था। डेड बॉडी के पास एक सुसाइड नोट भी मिला जिस पर लिखा था, किचन में काम करने के दौरान मेरा चेहरा जल गया और अब मैं इस चेहरे के साथ नहीं जीना चाहती, इसलिए मैं अपनी जीवन लीला समाप्त कर रही हूँ। मृत लड़की का नाम पायल बताया गया। लड़की के परिवार में दो भाई हैं। माता पिता की मौत काफी साल पहले हो चुकी है। लड़की के भाई बॉडी को अपनी बहन का समझकर उसका अंतिम संस्कार भी कर देते हैं, लेकिन बाद में जो खुलासा हुआ वो काफी ज्यादा चौंकाने वाला था। दरअसल ये शव पायल का नहीं बल्कि हेमलता का था। इस घटना का खुलासा तब हुआ जब हेमलता के भाई ने पुलिस में अपनी बहन के लापता होने की शिकायत दर्ज कराई। इसके बाद पुलिस ने जांच शुरू की। पुलिस ने हेमलता का नंबर ट्रेस किया तो किसी अजय का नंबर पुलिस को मिला। यह अजय पायल का प्रेमी था। जब अजय से पूछताछ की गई तो उसने पूरा मामला बताया। पुलिस पूछताछ में पायल ने बताया कि उसके माता-पिता ने कुछ समय पहले आत्महत्या कर ली थी। इसके लिए वह अपने भाई के ससुराल वालों को इसका जिम्मेदार मानती थी। वह उन्हें मारना चाहती थी। पायल खुद को मरा हुआ साबित करके उनकी हत्या करना चाहती थी ताकि उस पर किसी को शक ना हो। उसने सीरियल कबूल है से पूरा आइडिया लिया। पायल ने इसके लिए अपने जैसी दिखने वाली एक कॉल गर्ल हेमलता को बड़पुरा स्थित अपने घर पर बुलाया और फिर उसकी प्रेमी के साथ मिलकर बेरहमी से हत्या कर दी। हेमलता की हत्या के बाद पायल भाई के ससुराल वालों की भी हत्या करने की फिराक में थी। पायल भाटी और प्रेमी अजय ठाकुर की मुलाकात दो साल पहले फेसबुक के जरिए हुई थी और बाद में दोनों में प्यार हो गया। हेमलता की हत्या करने के बाद पायल और अजय ने 27 नवंबर को बुलंदशहर के आर्य समाज मंदिर में शादी कर ली। पायल अपने माँ बाप की आत्महत्या के पीछे अपने भाई के ससुराल वालों और बुआ के लड़के सुनील को वजह मानती थी। ऐसे में दोनों ने सुनील की हत्या करने की साजिश रचनी शुरू कर दी। दोनों तमंचा खरीद कर रेकी कर रहे थे, लेकिन वे वारदात को अंजाम देते उससे पहले ही पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया। इस घटना का खुलासा तब हुआ जब हेमलता के भाई ने पुलिस में अपनी बहन के लापता होने की शिकायत दर्ज कराई। इसके बाद पुलिस ने जांच शुरू की। पुलिस ने हेमलता का नंबर ट्रेस किया तो किसी अजय का नंबर मिला। ये अजय पायल का प्रेमी था। जब अजय से पूछताछ की गई तो उसने पूरा जुर्म कबूल कर लिया। पुलिस ने हेमलता के कपड़े और मोबाइल भी बुलंदशहर में उस कमरे से बरामद किए जहां शादी करने के बाद पायल और उसका प्रेमी अजय रह रहे थे। पायल ने बताया कि उसकी भाभी और बुआ के लड़के उसके पिता को बहुत ज्यादा टॉर्चर करते थे। उन पर झूठा मुकदमा लगाने का भी कोशिश करते थे, जिससे परेशान होकर माता पिता ने आत्महत्या कर ली थी। आत्महत्या के लिए जिम्मेदार चार लोगों पर पायल और उसके परिवार ने केस भी दर्ज करवाया था, लेकिन तीन लाख रुपए खर्च होने के बाद भी उन लोगों को सजा नहीं मिल सकी। पायल ने कहा कि इसी वजह से उसने ये कदम उठाया। वह बुआ के लड़के सुनील और उन सभी लोगों की हत्या करना चाहती थी, जिसकी वजह से उसके माँ बाप ने आत्महत्या कर ली थी। उसे सिर्फ इस बात का अफसोस है कि उसके माँ बाप के कातिल आज भी जिंदा है, लेकिन उनकी वजह से उसने एक बेगुनाह लड़की का खून कर दिया। उसे कानून पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं था। पायल ने यह भी बताया था कि वह इन सब की हत्या करने के लिए बहुत दिनों से प्लानिंग कर रही थी। वह लगातार क्राइम की वेब सीरीज और सीरियल देखा करती थी, जिससे कि उसे हत्या कैसे करनी है यह आइडिया मिल सके। वो चाहती थी कि वह अपने माँ बाप के कातिलों को सजा भी दे सके और अपने प्रेमी अजय के साथ भी सुखी रह सके और किसी को यह शक भी ना हो कि ये सब मैंने किया है, क्योंकि मैं सबकी नज़रों में खुद को मरा हुआ साबित करना चाहती थी। इसलिए ही मैंने कॉलगर्ल हेमा की हत्या कर उसे अपना रूप दे दिया था। इस वारदात का खुलासा करते हुए एडिशनल डीएसपी शाद अली खान ने बताया कि पायल को इस पूरी साजिश का आइडिया कबूल है नाम की एक टीवी सीरियल को देखकर आया। इसके बाद पायल और अजय ने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कई क्रिमिनल डॉक्यूमेंट्री देखी। पायल को मरा हुआ दिखाने के लिए उसने अपने जैसी कद काठी की एक लड़की चाहिए थी। पायल और अजय ने अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर 50 से ज़्यादा लड़कियां देखी। आखिर में अजय को अपने एक दोस्त के जरिए हेमलता के बारे में मालूम हुआ, जो अजय और पायल को अपनी प्लानिंग के हिसाब से सबसे ज़्यादा मुफीद लगी। पुलिस ने पायल के घर से हेमलता की कई चीज़ें भी बरामद की हैं। पुलिस ने कत्ल में इस्तेमाल किया गया हथियार भी अब बरामद कर लिया है और अब दोनों आरोपियों को जेल भेज दिया गया है।